दोस्तो आज के सी वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि monetization के लिए apply कैसे करते हैं यहाँ पर देख सकते हैं मेरा subscriber और watch time जो है complete हो गया था इससे पहले भी मैंने apply किया था लेकिन कुछ कारण वस मेरा जो है नहीं हुआ था monetization on तो YouTube जो है मुझे एक मौका दिया था reapply करने का तो देख सकते हैं यहाँ पर जो है reapply का option दे दिया है कारान यही था दोस्तों कि मैंने जो है reused content गिया था आप एक YouTuber है तो आप कभी भी जो है reused content का यूज ना करें reused content मतलब कि देख सकते हैं यहाँ पर री परपोजिंग समोंगर्स content without adding significant original commentary और educational value यानि कि किसी दूसरे का जो है content को लेकि इधर से उधर करके upload कर देना वही reused content होता है तो आज जो है मेरा option आ गया है तो चली सिखते हैं कि reapply कैसे करना है यानि कि monetization on कैसे करना है तो सबसे पहले दोस्तों चली सुरू से बताते हैं कि क्या करना है आपको सबसे पहले दोस्तों आपको यहाँ पर आना है अपने channel के dashboard पर आना है यानि कि यह आपका channel का dashboard है यहाँ पे आपको टाइप करना होगा उपर www.youtube.com तो www.youtube.com पे आपको टाइप करना होगा आपको सीधे आपका channel के dashboard पे लेके आएगा यहाँ पे आपको option मिल जाएगा YouTube Studio और customize channel यहाँ पे आपको click करना है YouTube Studio तो चलिए फिर से मैं क्लिक कर देता हूँ यहाँ पे YouTube Studio YouTube Studio क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको डॉलर का साइन मिल जाएगा यहाँ पे आपको देखेगा स के तरह यही है Monetization का Option यहाँ पे अभी आपको दिख जाएगा यह है monetization यानि कि जो dollar के तरफ दिख रहा है तो आपको इस पर click करना है इस पर click करने के बाद यहाँ पर monetization का option आ जाएगा और यहाँ पर आपको option मिल जाएगा अगर आपका subscriber और watch time complete हो गया है तो आपका यहाँ जो apply का option आ जाएगा तो चलिए reapply हम लोग करते हैं तो चलिए यहाँ जो है reapply पर click कर देते हैं click करने के बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं your reapplication is under review तीस तरह से reapply करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं your reapplication is under review you reapplied on 19 September 2020 due to recent global events please accept delays in application review तो यहाँ पर है मेरा जो है अंडर रिभी में चला गया है तो इसके बाद जो है अप सीधे मेरा जो है monetization जो है on हो जाएगा कुछ दिन में तो यही था दोस्तों आज का वीडियो में कि कैसे आप जो है monetization को apply कर सकते हैं और हाँ आपका जो है adsense account बनाना परता है तो वो भी मैं आपको दिखाऊंगा मेरा जो है already बना हुआ है तो next वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कैसे जो है adsense account बनाना है और फिर से reapply करना है तो बस आज के लिए यही बताना था मिलते हैं फिर next वीडियो पर तब तक लिए bye और हाँ अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो like, share और subscribe करना ना भूले thanks for watching हुआ हुआ है